पीजेपी के फाइब रांड नेताओं में से एक गिरिराज सिंग ने इस बार लोकसभा में नेता प्रतिफक्ष राहूल गांधी पर जमकर निशाना साधा है जी हाँ वारनसी पहुचे केंद्रे मंत्री गिरिराज सिंग ने राहूल गांधी को जमकर निशाने पर लिया और आरोप लगा डाला कि राइबरेली से सांसद राहूल गांधी देश में ग्रेह युद करवाना चाहते हैं जिस तरीके से गिरिराज सिंग ने ये बयान दिया उसने सोशल मीडिया पर तहल का मचा दिया है कॉंग्रिस नेता चिड़ गए है और गिरिराज के बयान पर रियाक्शन आने शुरू हो गए है लेकिन राहुल गांधी को लेकर गिरिराथ सिंग ने क्या कुछ कहा वो तो सुन लीजिए राहुल गांधी को लेकर गिरिराथ सिंग कहते हैं कि राहुल गांधी देश में ग्रहयुद करवाना चाहते है और इसके लिए वो नए टूलकिट भी बन बा रही है बांगलादेश में जब हिंदों पर हमला हुआ था तभी कॉंग्रेस नेताओं ने इस बात की धम की दी थी और भी कई नताओं ने कहा था कि भारत में भी बंगलादेश की तरह होगा मुझे लगता है बबोट के नाम पर ये भारत में राहूल गांधी ग्रेह जुद्ध करवाना चाहते है और ग्रेह जुद्ध करवाने के लिए नए नए टूल किट बना रहे हैं और ये लेकिन ध्यान रखे हैं ये कांग्रेश के कुकिर्ट राहूल गांधी का ये सपना पूरा नहीं होगा क्योंकि भारत के युबा जब चुक है गिरिराज सिंग ने वक्फ बोर्ट का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि वक्षबोर्ट के बहाने राहुल गांधी घ्रेयूद छेड़ना चाहते हैं वक्षबोर्ट जमीन कबजा करने वाला माफिया है वक्षबोर्ट के बहाने कॉंग्रेस साजिश रच रही है आपको बताते चलें वारनसी पहुँचे गिरिराथ सिंग राहूल गांधी को लेकर ये बयान देते हुए नज़र आए जिसने सोचल मीडिया पर एक नई बहस को जन दे दिया है नई नई टूल किट बना रही है राहूल गांधी ये कहना है गिरिराथ सिंग का अक्सर अपने बयानों से चर्चा बटोडने वाले गिरीराथ सिंग इस बार जब बनारस पहुँचे तो यहाँ पर उन्होंने ना सिर्फ राहुल गांधी पर सवाल उठाए बलकि अखिलेश यादव के डिने पर भी सवाल उठा दिये उन्होंने कहा समाजवादी पार्टी के पोस्टर वार जिस तरीके से चल रही है ये तो वो अखिलेश यादव हैं जिनके पिता ने राम भक्तों पर बोली चलवाई थी अखिलेश यादव का डिने भी वही है जब योगी जी कहते हैं बटोगे तो कटोगे तो इनके पेट में दर्द हो जाता है हम तो हिंदू की बात करते हैं और करते रहेंगे सुनिए बनारस में किस तरीके से गर्जे किरिराज से देखिए देश में जब बंगलादेश की घटना घटी थी हिन्दूओं पर अत्याचार हुए थे उस समय कांगरेश के नताओं ने कहा था सलमान कुर्षिद ने कहा था और भी कई नताओं ने कहा था भारत में भी बंगलादेश की तरह होगा मुझे लगता है बबोट के नाम पर ये भारत में राहूल गांधी गरिह जुद्ध करवाना चाहते हैं और गरिह जुद्ध करवाने के लिए नए नए टूल किट बना रहे हैं और ये लेकिन ध्यान रखे हैं, ये कांग्रेश के कुकिर्ट राहुल गांधी का ये सपना पूरा नहीं होगा, क्योंकि भारत के युबा जग चुक है. बबोड और घोशित जमीन कब्जा करने का माफिया है, लेंड माफिया, ब्यार के पटना के बगल में, फतुहा के बगल में एक गाउं बरसों से हिंदू रह रहे हैं, ऐसे कई गाउं हैं, जिस पर वो दाबा ठोक रहे हैं, हशी तो तब आती है, जब संसद को भी कह देते हैं कि ये बबबोड की जमीन है, मुझे पता नहीं कब कह दे कि संसद से लेके पूरा देश बबबोड के जमीन पड़ ही है, मुझे तो ताजूब होता है, बबबोड के बहाने, कांग्रिश एक साजीश कर रहे हैं भारत में, गरह जुद करवा है। अब चुनता ना करें, आने दीजे समय सब जैसे ठीक था, वेसे ही ठीक है। फिलिस्तिनी में होता है, तो पेट में दर्द होता है। जब हम कहते हैं हिंदू एकठा रहे, बटोगे तो कटोगे, तो और पेट में दर्द होने लगता है। कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसका जवाब सुनाव में देश की जनता जगह जगह पर देगी। पी में भी देगी, बिहार में भी देगी, जारखंड में भी देगी, महारास्ट में भी देगी। इसके विरोध में विपंख्षा वो तमाम तरह के पोश्टर जारी किया है। अखलेश यादव के पिता जी ने क्या किया था। उसी डियने के अखलेश यादव हैं, जिन्होंने राम भक्तों पे गोली चलाई थी। इनका डियने तो वही है, उनको जोरोगे तो जीतोगे, उनका यही है। हम उसमे कहां पर दोगें।